Good evening everyone, welcome back again. I hope you doing well. इस समय बज रहे हैं शाम के पाँच और आज दिन है मंडे का। मंडे का ये ब्लॉग है और इधर मेरे ब्लॉग फिर रेगुलर नहीं आ पाए। एक्चुअली अगर कुछ थोड़ा बहुत हो जाता है ना तो फिर अगर एक बार नियम टूट गया तो फिर टूट गया, फिर आ नहीं पाता है रेगुलर। तो ये जा रहे थे बच्चों को लेने और इसकी पहले उनको कुछ काम भी था तो वो भी करेंगे, फिर बच्चों को भी लेने जाएंगे। और इधर मैं अपने हेयर देख रही थी कि अभी कलर कैसा है, क्योंकि इससे पहले अगर मैंने कलर लगा लिया था हेयर कलर, और हेयर कलर लगा लो तो फिर हीना बड़ी मुश्किल से चढ़ती है, तो वही मैं देख रही थी। और जल्दी जल्दी अगर इसको रिपीट करूँगी ना तो ही हीना का कलर आएगा अच्छा। और अभी बस गेट वगैरह बंद करके मैं आ गई किचन में और पाँच बज रहा था उससे पहले, मतलब अभी आने से पहले मैंने अपना स्टोर रूम क्लीन किया। सारा दिन लग गया स्टोर रूम क्लीन करने में। एक्चुअली उसमें सामान जो था ना वो सारा मैंने दोबारा से सही से सेट किया। पहले जो ग्रॉसरी जो भी मैं मंगाती थी, एक्स्ट्रा जो ग्रॉसरी रहती थी उसे मैं टंकियों में स्टोर करके रख देती थी। मेरे पास चार पांच ऐसी बड़ी बड़ी टंकियां हैं स्टील की, तो उसी में किसी में राशन का सामान, किसी में नाश्ते का सामान, इस तरीके से करके मैंने स्टोर रूम में रख रखे थे। तो अब उसमें होता प्रॉब्लम क्या होती थी कि अगर ग्रॉसरी लिस्ट में बना रही हूँ, अगर मुझे सामान कुछ देखना है तो ऐसे ही मैं देखती थी खोल के, तो ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, और उसमें ऐसा होता था कि एक आध पैकेट नीचे ही दबा पड़ा हुआ है और वो पड़ा भी रहता है और सामान फिर दोबारा भी आ जाता था। तो उसमें ये प्रॉब्लम हो रही थी। तो मैंने वो टंकियों को हटाकर अब सारा सामान मैंने अलमारी में ऐसे ही लगा दिया है, जिससे सारा सामान आसानी से विजिबल हो और जो भी मुझे जब लिस्ट मैं बनाऊं तो मुझे सामने चीज़ें दिखाई दें कि क्या है और क्या सामान नहीं है और क्या लाना है मुझे। तो इसलिए मैंने वो पूरा सामान रैक में अच्छे से सेट किया है, टंकियों को मैंने बाहर निकाल कर मतलब रख दिया है। तो किसी ब्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि, कि किस तरीके से मैंने अपना स्टोर रूम ऑर्गेनाइज़ किया है। एक्चुअली ना मेरा किचन ओपन किचन है और छोटा भी है और उसमें पेंट्री यूनिट बनी नहीं है, तो जो स्टोर रूम है वो पेंट्री यूनिट की तरीके से ही मैं काम में लेती हूँ। तो वही सब मैं कर रही थी, तो उसमें बहुत सारा समय आज मेरा निकल गया। और यहाँ मैं बना रही हूँ खील और लाई की नमकीन। और जब स्टोर रूम क्लीन कर रही थी तो ये मुझे खीलें दिख गई, तो मैंने उन्हें आगे ही रख लिया। मैंने कहा कि अगर ये इधर उधर पड़ी रहेंगी, मतलब दबी पड़ी रहेंगी तो फिर ये बेकारी वेस्ट हो जाएंगी। तो सामने रखने से थोड़ा सा ये रहेगा कि हाँ इन्हें ख़त्म ही करना है किसी तरीके से। और पहले देखिए कितना समय वो होता था कि हम लोग खीले मम्मी लोग कितना मंगा मंगा के रखती थी और हम लोग खाते थे अच्छे से। और अब आजकल बच्चे बिल्कुल भी नहीं खीले खाते हैं। और मैं मुश्किल से थोड़े ही से खीले लेके आई थी, ढाई सौ दो सौ ग्राम खीले लेके आई थी मैं, और उसमें से भी बच गई, किसी ने कोई खाया नहीं। तो इस तरीके से नमकीन मैं बना लूँगी तो ये खप जाएगा। और इस समय समय हो गया था साढ़े छः, पौने सात का समय हो गया था। साढ़े छः बजे बच्चे आ गए थे कोचिंग से और मेरी नमकीन भी बन गई थी। फिर हस्बैंड ने चाय यहाँ पर बना ली अपनी और नमकीन को मैंने सारा तसले में निकाल के रख लिया कि अच्छे से ठंडे हो जाए, फिर उसके बाद मैं रिफ़िल करूँगी। और ये खाने में बहुत अच्छी मुरमुरे की नमकीन लगती है और अगर इसमें आप ड्राई फ्रूट्स वगैरह मिला लें तो वो भी और भी बढ़िया लगता है, लेकिन मैंने सिंपल सा ऐसे ही बनाया है। और हर चीज़ में देखो ड्राई फ्रूट्स डालना इतना पॉसिबल नहीं होता है, तो मैंने ऐसे ही बस मूंगफली और चने से कर लिया है। वैसे अगर आप इसमें मखाने भी डाल दें ना तो वो भी बहुत बढ़िया लगता है। खैर मैंने तो ऐसे ही बनाया है। अभी बस हम लोग चाय पियेंगे, फिर उसके बाद डिनर की तैयारी में लग गई चाय पीने के बाद में। और आज डिनर में बनेगा masala masroom और मिस्सी रोटी। और ये मैं मिस्सी रोटी की तैयारी कर रही हूँ। तो इसमें मैंने धनिया ले लिया है, थोड़ा सा अजवाइन ले लिया है और कसूरी मेथी को अच्छे से भून के रोस्ट करके थोड़ा सा ग्राइंड कर लिया है। वही सारा मसाला मैंने इसमें आटे में डाल दिया है। इसमें दो कप बेसन है और एक कप आटा है। हल्दी, मिर्ची, हल्का सा गरम मसाला डाल दिया है, धनिया के पत्ते डाल दिए हैं और भुना हुआ वो मसाला जो मैंने पीसा था अजवाइन और धनिए का और कसूरी मेथी का, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। और इसमें मोइन के लिए मैंने थोड़ा सा देसी घी डाला था। इसे रेस्ट करने के लिए थोड़ी देर मैंने रख दिया। और ये बनने जा रहा है masroom ki sabji. तो ये लगभग आधा किलो मशरूम होंगे जिन्हें मैंने अपने हिसाब से कट कर लिया और इसमें किचन किंग का मसाला से मैंने अच्छे से मिक्स करके इसमें रख लिया है कि थोड़ी देर ये रखा रहेगा तो इसका फ्लेवर इसमें आ जाएगा। अभी मैं बनाने जा रही हूँ ये मूली का जो इंस्टेंट मूली का अचार होता है वो बनाने जा रही हूँ। और उसके लिए मैंने सौंफ ले लिया है, धनिया ले ली है खड़ी और अजवाइन है और थोड़ा सा हींग भी मैंने इसमें डाल ली है। इन सब चीज़ों को अच्छे से मैं रोस्ट कर लूँगी और रोस्ट करके फिर वैसे ही ग्राइंड कर लूँगी। तो ये इंस्टेंट मूली का अचार भी बहुत बढ़िया बनता है। और अगर आपके पास जैसे मूली बच जाए, अगर नहीं मतलब कभी-कभी हम लोग ले आते हैं ना ज़्यादा, अगर बच भी जाती हैं या आपको वैसे भी खाने का मन हो तो आप इस तरीके से बना के रख लीजिए, बहुत बढ़िया लगता है दाल रोटी के साथ में और सब्ज़ी के साथ में। और इस समय मूलियाँ भी बहुत अच्छी अच्छी आ रही हैं और बिल्कुल बढ़िया फ्रेश मूली आ रही है। और इस तरीके का अचार, इंस्टेंट अचार बनाइए, बहुत बढ़िया लगता है। और आप इसमें गाजर और ये क्या कहते हैं अदरक के लच्छे ये सब भी मिला सकते हैं अगर आपको पसंद हो। वैसे मैंने तो जल्दबाजी में यही डाला है, सिर्फ गाजर का ही मैंने बनाया है।
तो इसमें मैंने बस छौंका लगा दिया है ऑयल्स का और उसमें जो पांच मसाले का मिक्सचर आता है, सौंफ, मेथी, राई के दाने, कलौंजी, वो सारा वो तेल, गरम तेल में मैंने डाल के और एक चम्मच वो डाल दिया और फिर मूली डाल दी, नमक डाल दिया और ये जो कुटा हुआ मसाला है धनिया, अजवाइन और इसका तो वो मैंने डाल दिया है। और अच्छे से देखो मिर्च मैंने काट के डाल दी है, आप अपने हिसाब से डाल लीजिए मिर्च और नमक डाल दिया। और इसमें थोड़ा सा मैं डालूँगी नींबू का रस, अगर नींबू का रस ना अवेलेबल हो तो आमचूर भी डाल लीजिए, वो भी बहुत अच्छा देता है। और देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है ये। और ये मेरे घर में सभी को बहुत पसंद है, मतलब हस्बैंड को तो स्पेशली पसंद है, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। इस तरीके का इंस्टेंट मैं बना के रख लेती हूँ, तो एक टिफ़िन में भर के रख लूँगी तो ये हफ्ते भर तक चलेगा और फिर दोबारा फिर मैं बना के रख लूँगी। तो इस तरीके का मुझे मतलब ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि पता नहीं क्यों मेरे हाथ का अचार ज़्यादा देर तक मतलब दिनों तक टिकता नहीं है। तो जब तक ये सीज़न रहेगा तब तक मैं इसी तरीके का बना बना के रख लूँगी और आराम से इसको अपने लंच या डिनर में आराम से एंजॉय करूँगी। यहाँ पर ये सब काम हो रहा था, उसके बाद मेरी सब्जी बनने की भी बारी आ गई, तो सब्जी की भी मैं तैयारी करने लगी और उसी कढ़ाई में को ही मैंने लिया है, क्योंकि उसमें भी सारे मसाले लगे हुए थे, उसका भी फ्लेवर है। और ये गरम तेल में मैंने लहसुन डाल दिया है, प्याज डाल दिया है, इसको अच्छे से मैं भून लूँगी। और फिर उसके बाद इसमें ये रफली चॉप किया हुआ सारी चीज़ें हैं, क्योंकि इसकी बाद अच्छे से भूनने के बाद में मैं हर चीज़ को अच्छे से मतलब ग्राइंड कर लूँगी मिक्सी में डाल के, तो एक अच्छा सा पेस्ट बन जाएगा। तो यहाँ टमाटर ले लिया है, मतलब लहसुन, प्याज, टमाटर और हरी मिर्च ले ली है और ये अदरक का पेस्ट मेरे पास था तो अदरक का पेस्ट मैंने डाल लिया है। स्वाद के अनुसार नमक डाल लिया है और उसके बाद जितने भी सूखे मसाले हमारे होते हैं, धनिया, हल्दी, सारे रेगुलर के मसाले मैंने मिक्स कर लिए हैं इसी में। इससे मतलब ये रहेगा ना कि इसे बार बार पकाने का झंझट नहीं रहेगा और एक ही बार में सब अच्छे से पक जाएगा। और इसे ठंडा करके अब एक प्लेट में निकाल लूँगी, ठंडा कर लूँगी, फिर उसके बाद इसे ग्राइंड कर लूँगी, अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लूँगी। और इसे भी रखे हुए, मशरूम को भी रखे हुए मसाले मैंने इसमें ऐड किया था, तो इसे भी रखे हुए काट काफ़ी टाइम हो गया है, तो इसे भी अच्छे से मैं रोस्ट कर लूँगी। और इसमें बिल्कुल भी मैंने मतलब तेल वगैरह नहीं डाला है, बस ऊपर से थोड़ा सा घी डाला है। और इसके लिए ना आप बटर में बनाइए तो बहुत अच्छा स्वाद आता है। और बटर मेरे पास था नहीं और हस्बैंड को भी मैंने बोला था कि बटर ले आएँ, तो वो भूल गए, तो मैंने घी डाल के बना लिया। फिर उसके बाद गरम मसाला तेल लिया है, तेल गरम कर लिया और उसमें खड़े मसाले गरम डाल लिए हैं और वही प्यूरी वाला जो मैंने बनाया था टमाटर प्याज का, वो प्यूरी मैंने ऐड कर दी है। अच्छे से इसे थोड़ा सा भून लेंगे। और एक टिप मैं यहाँ आपको देना चाहूँगी, आप जब भी इस तरीके का मसाला भूनें तो देखिए बहुत सारी छींटें आती।
तो छींटे जो आती है ना तो इससे अपने को भी जलने का थोड़ा रहता है, अपने ऊपर भी छींटे आ सकती हैं और आसपास का एरिया भी देखो गंदा हो जाता है। तो हमेशा गैस को थोड़ा सा स्लो कर लें और ऊपर लिड लगा दें। और अभी मैंने इसमें डाल दी थी मलाई, क्योंकि बटर डालना था तो बटर था नहीं तो मैंने घर की मलाई ले लिया, तो इससे भी टेक्सचर बहुत अच्छा क्रीमी टेक्सचर आ जाएगा। फिर मशरूम ऐड करके थोड़ा सा पानी डाल दिया है अपने अकॉर्डिंग और लिड लगा दी। इसमें दो सीटी ले लूँगी, अच्छे से मशरूम पक जाएंगे। अब मिस्सी का आटा भी इसने में अच्छा खासा रेस्ट कर लिया था, तो इसकी बस थोड़ा सा मसल लेंगे, मसल के अपने हिसाब से लोइयाँ बना लेंगे और मिस्सी रोटी फटाफट बन रही है। तो एक तरफ मेरी सब्जी भी बन गई और मूली का अचार भी बन गया और ये मिस्सी रोटी भी बन रही है और देखिए सारा डिनर प्रिपेयर हो गया। और ये सब चीज़ें खाने का मज़ा देखिए सर्दियों में ही आता है, गर्मियों में तो इतना खाने से भी मतलब ऐसा इतनी गर्मी हो जाती है तो थोड़ा सा खाने से भी लगता है मन भागता है कि कितना हल्का खाएं। लेकिन इस तरह इस समय जो सर्दी का winter का समय रहता है ना, इसमें अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें बनाइए और खूब खाइए और फैमिली को भी इंजॉय कराइए, बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ मेरा मस, मसाला मट, मशरूम बन के तैयार हो गया, मिस्सी रोटी बन गई और वही मूली का इंस्टेंट अचार बन गया। और देखिए winter special thali मेरी रेडी है। और नान बहुत, मिस्सी रोटी बहुत अच्छी बनी थी और हम सब लोगों का डिनर हो गया। और ये बाकी बची हुई जो सब्जी है उसे मैं फ्रिज में रख दूँगी, ये कल काम आ जाएगी। गैस को क्लीन कर लिया था, बर्तन क्लीन कर लिए, यही मेरा डेली का रूटीन रहता है। और मशरूम काफ़ी अच्छा बना था और आप अगर इस तरीके का मशरूम अभी तक नहीं बनाया है masala masroom तो ज़रूर ट्राई करिएगा। तो इसी के साथ ब्लॉग को एंड करूँगी, मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए till then take care, bye bye.